गुरुवर के चरणों में बारंबार नमोस्तू प्रक्रती ने मनुष्य को एक विसेश शक्ती दिये, इस्मरन शक्ती यही शक्ती मनुष्य को अन्य जिवों से भिन्न बनाती है ज्यान को पीडी दर पीडी आगे भी बढ़ाती है यही इस्मरन शक्ती मनुष्य के विकास में सबसे बड़ी बाधा भी बन जाती है बुरे अनुभव, किसी का दिया गया धोका, किसी का किया हुआ कटाक्ष मनुष्य भुला नहीं पाता और फिर लग जाता है प्रतिकार में पहले समय नस्ट करता है प्रतिकार की तैयारी में फिर समय नस्ट करता है प्रतिकार का अवसर डुणने में तो गुरुदेव प्रश्ण यह उठता है कि हम अपनी इस्मरन शक्ती को केसे केंद्रित करें अच्छी बातों और अच्छी यादों की ओर जिससे हमें हमारे जीवन में संतोष और आनन्द की प्राप्ति हो सके हैं बहुत अच्छा सवब किया है अपने इसमर्ण सक्ती को अच्छी बातों और अच्छी यादों की और कैसे बढ़ा है जिससे हमारे जीवन के आनन्द और प्रश्वनिता में बृद्धि हो देखिए बात सही है इसमर्ण की शक्ति एक बड़ी शक्ति है लेकिन इसमर्टियां अच्छी भी होती बुरी भी होती है अमूमन लोगों के साथ ऐसा होता है कि अच्छी इसमर्टियां तो कम होती है बुरी इसमर्टियां जदा होती है हम रोज प्रवचर में क्या सुनते हैं उसमें से बहुत थोड़ी बाते याद रहती है पर आज से बीश वरस पहले किसी ने मुझे पर कोई कटाक्ष किया हो या आप शब्द बोला हो वो हरदय में अंकित होता है ये सभाविक है क्योंकि मनुश के संस्कार कुछ ऐसे है और वो बुरी श्मृतियों को याद करता है इससे बचने का सीधा सरल उपाय है जिसे मैंने भावना योग के माध्यम से कहा रोज विक्ति एक बार बैठे अपने अंतर में जाके और अपने प्रति दिन की बुरी श्मृतियों को त्यागे इसी का नाम प्रतिक्रमन है सत संकल्पों को श्विकार करे ये हमारे भावी जीवन के निर्मान की आधर शिला है इसका नाम है प्रतियाख्यान अगर हम ये करने का अभिहाश करते हैं मन से अपने भीतर जाकर मैं अपनी समस्त बुरी श्मृतियों को छोड़ता हूँ मन से हम किसी चीज़ को एक बार निकाल दे तो बात कभी हावी नहीं होती अपने जीवन का अनभाव किया होगा बहुतों के साथ तुमारे कभी जगडे हुए हो और बाद में तुमने उससे दोस्ती का हाथ बढाया उसे च्छमा कर दिया तो श्मृतिया आपका भी हावी होती ही क्या नहीं मैंने च्छमा कर दिया लेकिन कभी किसी के साथ तुमारी थोड़ी खटपट हुई हो बात आगे नहीं बढ़ी परिस्तिया अनुकूल ना होने के कारणे तुमने उससे कुछ बोला भी नहीं लेकिन जब भी वो दिखता है वो श्मृतिया आती है वो आदमी उसने मुझसे तो क्या हुआ मैंने वो गाठ अपने अंदर बना रखी है यही बुरी श्मृतिया मुझे जीवन भर उद्वेलित करती है जीवन को सुखी बनाना चाहते हो तो मनिश्व को चाहिए प्रती दिन अपनी बुरी श्मृतियों को त्यागे अच्छी श्मृतियों को अपनाने का अभ्यास करे और अच्छे संकल्प ले इससे हमारा मन मजबूत होगा हमारी कारी श्म्ता अच्छी होगी और जीवन में एक अलग आनन्द की रसा नभूति हो